हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के इस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन में। आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी cce के बारे में, यानी कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन या फिर सतत एवं समग्र मूल्यांकन, continuous and comprehensive evaluation क्या होता है। सो, ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा आज का इंपॉर्टेंट होगा। हम लोग यहाँ पे cce के बारे में जितनी भी बातें यहाँ पे लिखी हुई हैं उनको हम यहाँ पर अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे, डिस्कस करेंगे अच्छे से, ताकि आपको cce का जो कंसेप्ट है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक है, सो कई बार ऐसा होता है कि गाइस हम लोग पढ़ते हैं, हम लोग किताबों में पढ़ते हैं, लेकिन देखो जब तक आप समझोगे नहीं, आप उसका जिस्ट नहीं समझोगे, तब तक आपको मज़ा नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम लोग एक ओवरऑल कंसेप्ट को समझने वाले हैं। आपको क्या करना है, सिर्फ ध्यान से सुनना है, नोट्स खुद के आप बनाइएगा, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आप उनको अपने अकॉर्डिंग लिखिएगा तो वो ज़्यादा बेस्ट होता है। ठीक है, और मेरी भी कोशिश रहेगी कि मैं ये सारी चीज़ें cce के बारे में आज आप लोगों के साथ बहुत अच्छे से डिस्कस कर लूँ। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अब हम बिना किसी देरी के। Continuous and comprehensive evaluation के अंदर चलने से पहले हम इसका थोड़ा सा हिस्ट्री देखेंगे कि कहाँ से आया, क्या इसका इम्प्लीमेंट रहा, कैसे कैसे ये cce को लागू किया गया। ठीक है, तो चलिए थोड़ा सा इसका हिस्ट्री पे हम लोग विचार करते हैं। सबसे पहले देखो, अगर पूछा जाए कि cce का सबसे पहले सुझाव किसने दिया, किसने ये कहा कि भाई आप cce को इम्प्लीमेंट करेंगे, वो किया एनपीई 1986 की पॉलिसी, यानी कि जो आपका नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन थी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति ने सबसे पहले ये कहा कि भाई हमें cce को इम्प्लीमेंट करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? बेसिकली cce को इम्प्लीमेंट करने का यही एक मकसद था, यही एक रीज़न था कि आप जो है इवैल्यूएशन की प्रक्रिया को पेन पेपर से, चॉक एंड टॉक मेथड से हटा करके आप उसमें गुण गुणात्मक जो है, जो क्वालिटी है वो लेकर के आएंगे। बच्चों के अंदर जो परीक्षा का भय है, जो बर्डन है, उसको कम करना, ठीक है, और ग्रेडिंग सिस्टम को ज़्यादा प्रोत्साहन दिया गया। तो जो cce है उसको लाने का पर्पज़ ही यही था कि आप क्वालिटी प्रोवाइड करेंगे इवैल्यूएशन में, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में और पूरे के पूरे एजुकेशन में। ठीक है, तो यहाँ पर जो सुझाव आया था वो एनपीई 1986 की पॉलिसी ने सबसे पहले इसके बारे में विचार किया कि भाई cce को हमें लागू करना चाहिए शिक्षण प्रक्रिया में। दूसरी बात आती है उसके बाद देखो, नाइन एनपी का हो गया कि सबसे पहले सुझाव दिया, ये याद रखना। आ, उसके बाद जो एनसीएफ 2005 था उसने कहा कि भाई आप जो है cce के अंदर आप जब इवैल्यूएशन कर रहे हैं तो आप वहाँ पे कोर स्कॉलास्टिक एरियाज पे फोकस करेंगे। तो यहाँ पर एनसीएफ का फोकस क्या था, हमारा जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है उसका फोकस था सह शैक्षिक गतिविधियों को cce के अंतर्गत क्या देना, बढ़ावा देना। उसके बाद अगला पॉइंट देखते हैं, आरटी 2009 में भी cce को इम्प्लीमेंट करने की बात की गई है। तो वो आप धारा याद रखिएगा, टोटल 38 धाराएं हैं राइट टू एजुकेशन एक्ट में। ठीक है, वहां पर धारा 29 जो था, यानी कि धारा 29 के भाग एक में cce को लागू करने की बात की गई है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऐसे ही प्रश्न बन जाएगा कि भाई आरटी की कौन सी धारा में cce को लागू करने की बात की गई है, तो वो की गई है धारा 29 भाग एक में। ये कहा गया कि भाई आप cce को लागू करेंगे, विद्यालय में cce को लागू किया जाना चाहिए, मूल्यांकन की प्रक्रिया को और लचीला बनाया जाना चाहिए। उसके बाद देखो आरटी का हो गया 2009 में जो आरटी एक्ट आया आपका, उस उसमें धारा 29 में cce की बात की गई। उसके बाद सीबीएसई ने सबसे पहले इसको इम्प्लीमेंट किया। याद रखना इम्प्लीमेंटेशन किसके द्वारा किया गया, आपका जो सीबीएसई है उनका जो central board of secondary education है, उन्होंने cce को सन 2009 में लागू किया। और कहाँ से लागू किया था? कक्षा 9 में। कक्षा 9 के जो विद्यार्थी, जो कक्षा 9 की क्लासेस होती हैं, वहाँ पर cce को सबसे पहले 2009 में सीबीएसई के द्वारा लागू किया गया। तो अगर प्रश्न ये आता है कि कौन सी शिक्षा नीति ने सबसे पहले इसकी बात की, तो एनपी 1986 हो जाएगा। आपका एनसीएफ पूछेगा तो आप सह शैक्षणिक गतिविधियां लगाएंगे, आरटी पूछेगा तो धारा 29 में बात की गई है, और अगर आपसे सीबीएसई पूछेगा तो सीबीएसई ने ही 2009 में सबसे पहले कक्षा 9 के विद्यार्थियों के लिए जो cce है उसको लागू किया। उसके बाद एक और प्रश्न आता है कि cce कक्षा 9 में तो यहाँ लागू हो गया, लेकिन पूरे देश में कब लागू हुआ था? तो वो हुआ था 1 अप्रैल 2010 को, यानी कि ये वही डेट है जहां पर पूरा आरटी एक्ट जो है वो पूरे देश में लागू किया गया था, जम्मू एंड कश्मीर को छोड़ करके। तो वही सेम डेट आपको याद रखनी है। आरटी लागू हुआ 1 अप्रैल 2010 को, उसी दिन cce को भी पूरे के पूरे देश में इम्प्लीमेंट कर दिया गया और सीबीएसई ने सबसे पहले किया था, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये कुछ कुछ इसके बारे में क्या था, एक मेन मेन पॉइंट्स थे, यहाँ से प्रश्न बन जाते हैं तो आपको याद रखना है। सबसे पहले सुझाव कौन सी नीति ने दिया था और सीबीएसई जो है कब लेकर के इसको आया आया, तो ये सब आपको बातें जो है बेसिक बातें बिल्कुल याद रखनी है। अब हम डिस्कस करेंगे, अभी तक हमने इसकी हिस्ट्री के ऊपर विचार किया, अब हम डिस्कस करेंगे कि cce का क्या कंसेप्ट है। अब चलते हैं हम कंसेप्चुअल चीज़ों पे। कॉन्टिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव दोनों ही टर्म जो यहाँ पर लिखी हुई हैं, इनको समझने की हम लोग कोशिश करेंगे, तो आप लोग बने रहिएगा, आप पूरी वीडियो देखना, नोट ज़रूर बनाते रहना साथ के साथ, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा सा रफ कर लेती हूँ। ओके, तो देखो जब भी हम कॉन्टिन्यूस की बात करते हैं, सततता का मतलब क्या है कि जो चीज़ लगातार है, है ना, जो निरंतर चल रहा है, जो रुक नहीं रहा, लगातार चल रहा है, तो वो हुआ हमारा सतत, जो लगातार है, आपको जैसे मालूम होगा। इसके अंतर्गत देखो क्या होता है कि जो भी लर्निंग है ना, वो आपकी एक क्लासरूम के अंदर सतत चल रही है, ठीक है। अब cce क्या है कि आप पूरे के पूरे एक टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में किस प्रकार से इवैल्यूएशन करते जाएंगे, वो एक सततता होती है। सततता में हमारा लर्निंग आ गया कि भाई एक लर्निंग जो है ओवरऑल पूरे साल लर्निंग चल रही है, उसके दौरान आप वहाँ पे फॉर्मेटिव और समेटिव असेसमेंट कर रहे हो। तो निरंतरता का मतलब है, सततता का मतलब ही यही है कि टीचर आए दिन टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में लगातार क्या करता है, उनका फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन करता है और समेटिव इवैल्यूएशन करता है। इसी, इन्हीं दोनों मूल्यांकन की प्रक्रियाओं से क्या होता है, सततता आती है लर्निंग में। आपको जैसे पता है एक विद्यालय में एक कक्षा कक्ष है तो जो टीचर है वो पूरे साल बच्चों का फॉर्मेटिव असेसमेंट करता है। अब फॉर्मेटिव असेसमेंट से ये चीज़ याद रखना कि जब हम फॉर्मेटिव असेसमेंट की बात करते हैं, यानी कि निर्माणात्मक, यानी कि जो बच्चा है उसकी लर्निंग का निर्माण यहाँ पर किया जा रहा है, इसे हम असेसमेंट फॉर लर्निंग भी कह सकते हैं। असेसमेंट फॉर लर्निंग मतलब सीखने के लिए मूल्यांकन। यहाँ पर फॉर्मेटिव में टीचर क्या करता है, थोड़ा सा आ, मैं डिस्कस कर लेती हूँ फटाफट से कि जो फॉर्मेटिव आपका होता है, यहाँ पर टीचर जो है बच्चे की लर्निंग के गैप्स को क्या करता है, दूर करता है, उनकी कठिनाइयों का क्या करता है, निदान करता है। यहाँ पे जो टीचर है वो बच्चे की प्रोग्रेस को प्रोग्रेस को जांचता है। यहाँ पे बहुत सारे टूल्स एंड टेक्निक्स यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। टूल्स एंड टेक्निक्स का यूज टीचर यहाँ पे करता है। टूल्स एंड टेक्निक्स में क्या आ जाएगा, टूल्स एंड टेक्निक्स में सारे टूल्स आ जाएंगे, जैसे कि portfolio, checklist, rating scale, anecdotal record, जितने भी आपका है टूल्स एंड टेक्निक्स, ठीक है, वो सारा आपका फॉर्मेटिव के अंदर आ जाएगा। तो टीचर क्या कर रहा है, लगातार यहाँ पे मूल्यांकन कर रहा है, कमियों को दूर कर रहा है, रेमेडियल टीचिंग कर रहा है, प्रोग्रेस को आगे बढ़ा रहा है, कठिनाइयों को हटा रहा है, यानी कि कुछ फॉर्म कर रहा है टीचर, कुछ निर्माण कर रहा है बच्चों की लर्निंग को, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक बात याद रखना कि जो एफए होता है वो CCE के अंदर 40% का क्राइटेरिया रखता है, 40% का वेटेज जो है वो किसके अंदर होता है, cce के अंदर होता है, ठीक है। 40% का सीसी आपका एफए होता है, जिसमें से 10 10 10 10 के चार बार जो है एग्जाम लिए जाते हैं, 10 10 10 10 नंबर के, और इस प्रकार 40% जो है वो वेटेज किसका होता है, फॉर्मेटिव का होता है। और जब हम समेटिव की बात करते हैं, संकलनात्मक का मतलब होता है कि आप कोई चीज़ एकदम से प्रोडक्ट को दिखा रहे हो, कलेक्शन दिखा रहे हो, एक जजमेंट को दिखा रहे हो, एक क्वालिटी को दिखा रहे हो, तो वो आपका क्या होता है, समेटिव होता है, जो कि at the end of the session किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर असेसमेंट ऑफ लर्निंग इसे हम कह सकते हैं कि भाई कितना सीखा, ठीक है। जब हम बात करते हैं कितना सीखा तो वो आपका समेटिव होता है। यहाँ पर अचीवमेंट को देखा जाता है, यहाँ पर जजमेंट देखी जाती है, यहाँ पर ये देखा जाता है कि कितना प्रोग्रेस हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर जो एसे है वो 30% का वेटेज रखता है। साल में दो बार एसे होता है, 30 एंड 30 मार्क्स का। टोटल यहाँ पे 60% का क्राइटेरिया बनता है। और जब बच्चे का रिजल्ट बनाया जाता है तो वो कैसे बनाया जाता है कि भाई आपका एफ ए वन हुआ, एफ ए टू हुआ, उसके बाद एस ए वन होता है, ठीक है।
टेन टेन और थर्टी हो गया, ठीक है। तो ये कितना हो गया फिफ्टी, और उसके बाद आपका F A three, F A four और उसके बाद एस ए टू, यानी कि दो बार आपका एस ए हुआ, S A one S A two thirty thirty का, और चार बार आपका क्या था, एफ ए था। तो ये टोटल क्राइटेरिया कितना बना, fifty plus fifty, hundred marks का क्राइटेरिया बनता है। और इसी से बच्चे का रिजल्ट जो है, जो भी ग्रेडिंग है, जो भी उसके मार्क्स आए है ना, 91 से 100 आए तो ए प्लस हो गया, वो ग्रेडिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग यहाँ पे मार्क्स को जो है क्या रिजल्ट में दिखाया जाता है। तो क्या समझ में आया कि जो 40% का क्राइटेरिया है वो एफए का है, जो कि एक दो तीन चार बार किया जाता है, और जो एसए है उसका क्राइटेरिया 30% का होता है, जो दो बार किया जाता है, 30 30 60, और इस प्रकार जो हमारे मार्क्स टोटल बने वो बने 100, ठीक है। तो अब ये तो था आपका एफए और एसए का, ठीक है, जो कि मैंने अभी आपसे डिस्कस किया। और कुछ कुछ बातें हैं जो मैं और डिस्कस करना चाहूँगी, इसमें तो वैसे बहुत सारी बातें हैं जो हम डिस्कस कर सकते हैं। जैसे कि आपका जो संकलनात्मक होता है, जो आपके रिजल्ट को दिखा रहा है, एट the end दिखा रहा है, वो हमारे क्वांटिटी को शो करता है, हमारे मात्रा, ठीक है। जब हम मात्रा की बात करते हैं कि भाई मार्क्स, आपके मार्क्स कितने आए, टोटल कितने आप मार्क्स लेकर के आए हो, आपका एसे टाइप टेस्ट, आपका short answer, objective type test जो है, वो सारे टेस्ट यहाँ पर रिटन टेस्ट जितने भी होते हैं वो आपका एसे के अंदर आ जाता है, जो एट the and आप करते हैं, ठीक है। तो मात्रात्मक ये मूल्यांकन होता है। और जब हम फॉर्मेटिव की बात करते हैं तो ये हमारी क्वालिटी को दिखाता है, ये हमारे गुण को दिखाता है। और इसके अंदर हमारा क्या आ जाएगा, इसके अंदर हमारा प्रोजेक्ट आ सकता है, पोर्टफोलियो आ सकता है, एनेक्डोटल आ सकता है, जो कि चेकलिस्ट है, रेटिंग स्केल है, वो सब हमारे इसमें आ जाएगा फॉर्मेटिव में, ठीक है। तो अब ये जो फॉर्मेटिव है और ये जो समेटिव है, ये पूरे साल टीचर करता रहता है, करता रहता है, पूरा बच्चों का आंकलन करता है, यहाँ पर डाटा कलेक्ट करना है, मूल्यांकन कर रहा है। तो ये क्या है, एक सततता है। लर्निंग में क्या आ रही है, एक सततता आ रही है, ओके। तो ये था हमारा कॉन्टिन्यूअस। अब हम चलते कॉम्प्रिहेंसिव की तरफ कि कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब होता है कि आप बच्चे के हर एक एरिया को कवर करेंगे, चाहे वो उसका शैक्षिक क्षेत्र हो, चाहे वो सह शैक्षिक क्षेत्र हो, आप उसके हर एक क्षेत्र को कवर करेंगे। ऑल राउंड डेवलपमेंट फोकस होता है मूल्यांकन का, cce का, जिसमें आपका व्यापकता आ जाता है कि कौन कितने कितने क्षेत्र में, कितने एरिया में आप उसका मूल्यांकन कर रहे हैं, क्या उसका जो डेवलपमेंट है वो कोई एक आस्पेक्ट रह ना जाए। तो इसीलिए व्यापकता का हम ध्यान रखते हैं। व्यापकता में दो क्षेत्र आते हैं हमारे। पहला आता है हमारा शैक्षिक क्षेत्र, स्कॉलास्टिक एरियाज, जिसमें हमारे विषय आ जाते हैं, जो भी सब्जेक्ट बच्चा पढ़ रहा है, है ना, वो आपका स्कॉलास्टिक है। और को स्कॉलास्टिक एरिया में क्या आ जाता है, जो विषय को छोड़ करके जो अदर उसकी को करिकुलर एक्टिविटीज है वो आ जाती हैं, ठीक है। तो जब अगर हम विषयों की बात कर रहे हैं तो हमारा स्कॉलास्टिक है, ठीक है, जहाँ पे बच्चों के संज्ञानात्मक डोमेन, जो ब्लूम टेक्सोनॉमी आपने पढ़ी होगी, कॉग्निटिव डोमेन जो है वो हमारा स्कॉलास्टिक में आता है, यानी कि math, Hindi, science, English, SST जो भी वो पढ़ रहा है, जो भी वो यहाँ पे लर्न कर रहा है, उसका टेस्ट किया जाता है। बच्चे के संज्ञान कॉग्निटिव डोमेन को यहाँ पे टेस्ट किया जाता है। और टेस्ट कैसे किया जाएगा? टेस्ट किया जाएगा फॉर्मेटिव और समेटिव के द्वारा। हम अभी फॉर्मेटिव समेटिव देख चुके हैं, है ना। तो आपका क्या है, एफ ए एस से हो गया। आप लगातार जो है यहाँ पर प्रोजेक्ट बच्चों को दे रहे हैं, आप यहाँ पे रेटिंग स्केल बना रहे हैं, बच्चों को ऑब्जर्व कर रहे हैं, ऑब्जर्वेशन आ गया, क्वेश्चनिंग कर रहे हैं, आप चेकलिस्ट बना रहे हैं, आप एनेक्डोटल बना रहे हैं। ये सारे टूल्स एंड टेक्निक्स जो हैं हम इन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग कर लेते हैं। और जब हम एसे की बात करते हैं तो हमारे रिटन टेस्ट, ठीक है, जो भी हमारे रिटन है, टेस्ट है, जो भी बच्चा लिखित में परीक्षा दे रहा है वो हमारे एसे का पार्ट है, ठीक है। यानी कि आप क्या कर रहे हैं, विषयों का मूल्यांकन भी कर रहे हैं। सततता तो आ रही है, एफ ए एस से सततता बिल्कुल आ रही है लर्निंग में, उसके साथ साथ आप व्यापकता का भी ध्यान रख रहे हैं, आप विषयों को ध्यान दे रहे हैं। और उसके बाद एक जो विषयों को छोड़ करके हमारे क्षेत्र होते हैं वो होते हैं को स्कॉलास्टिक एरिया, सह शैक्षणिक क्षेत्र, जहाँ पे बच्चे की वैल्यूज़ क्या है, बच्चा कितना डिसिप्लिन में रहता है, बच्चे की लाइफ स्किल क्या है, उसके हैबिट्स क्या है, जो भी वो अब जैसे मान लीजिए प्रेयर में पार्टिसिपेट कर रहा है, कोई कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर रहा है, एवरीथिंग जो भी है वो आपका को स्कॉलास्टिक में आ जाता है। अगर हम यहाँ पर डोमेन की बात करें तो ब्लूम टेक्सोनॉमी का जो भावात्मक क्षेत्र होता है यानी कि अफेक्टिव डोमेन, मतलब अगर कोई चीज़ बच्चा पढ़ रहा है तो वो उसकी फीलिंग्स वहाँ पे दिखेगी, वो कैसे फील कर रहा है, उसके वैल्यूज़ क्या है, उसके मॉरल्स क्या हैं। तो आपका भावात्मक जो एक क्षेत्र होता है, डोमेन होता है, और जो गत्यात्मक डोमेन है यानी साइकोमोटर डोमेन का मतलब है जहाँ पे बच्चा अपनी बॉडी मूवमेंट का यूज़ कर रहा है, तो वो दोनों क्षेत्र का मूल्यांकन इधर किया जाता है को स्कॉलास्टिक एरिया में। क्या क्या आ जाएगा, लाइफ स्किल्स आ जाएंगी। लाइफ स्किल्स मतलब कि जीवन जीने का क्या कौशल है उसका, किस तरीके से वो अपनी लाइफ को जीता है, किस तरीके से डिसीजंस लेता है, वो सब चीज़ें आ जाएंगी। वैल्यूज़ कितने हैं भाई, कितना वो वैल्यू को अप्लाई करता है, कितना वो नैतिकता दिखाता है, या फिर उसका आर्ट क्या है, वर्क क्या है, कला में कैसा है, कार्य शिक्षा में कैसा है, और एटीट्यूड क्या है उसका, ये सब चीज़ें जो है आपके को स्कॉलास्टिक एरियाज को फुलफिल करती हैं। इसके अलावा को करिकुलर जितनी भी एक्टिविटीज़ में बच्चा पार्टिसिपेट एक विद्यालय में कर रहा है जो विषयों को छोड़ करके, वो सब आपका को स्कॉलास्टिक के अंदर आ जाता है। तो जब हम CCE की बात करते हैं तो हम वहाँ पे देखते हैं कि भाई हमारी सततता कितनी है, हम वहाँ फॉर्मेटिव समेटिव दोनों इवैल्यूएशन कर रहे हैं, असेसमेंट फॉर लर्निंग कर रहे हैं, हम यहाँ पे असेसमेंट एज लर्निंग भी करते हैं। एज लर्निंग का मतलब है जहाँ पे बच्चा खुद का ही सेल्फ इवैल्यूएशन कर रहा है, ठीक है, जहाँ पे बच्चा खुद का क्या कर रहा है, सेल्फ इवैल्यूएशन कर रहा है। और जो ये एज लर्निंग है ये हमारे फॉर लर्निंग का ही एक पार्ट है, यानी कि जब जब हम सीखने के दौरान मूल्यांकन कर रहे हैं, उसके साथ साथ बच्चा पीयर में, ग्रुप में बच्चा एक दूसरे का क्या कर रहे हैं, मूल्यांकन कर रहे हैं, बच्चा खुद का ही वैल्यूएशन कर रहा है, तो वो आपका जो है फॉर्मेटिव का पार्ट हो जाता है। तो assessment for learning, as learning, of learning, तीनों ही चीज़ें जो हैं वो कॉन्टिन्यूटी को दिखाते हैं, सततता इसी से आती है। आप फॉर्मेटिव में पूरे साल उनका इवैल्यूएशन जो है कर रहे हो, आप बहुत सारे टूल्स टेक्निक्स का यूज़ कर रहे हो उनकी क्वालिटी को देखने के लिए कि बच्चा कैसा परफॉर्म कर रहा है, आप उनकी गैप को दूर कर रहे हो, रेमेडियल टीचिंग कर रहे हो, डायग्नोस कर रहे हो, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को आप बढ़ा रहे हो, आ, उनकी जो सुधार है वो कर रहे हो। तो यहाँ पर हम सुधार बेसिकली कर रहे हैं, यहाँ पे हम बच्चों की एक लर्निंग को फॉर्म कर रहे हैं, बना रहे हैं, कुछ निर्माण कर रहे हैं। और जब हम यहाँ संकलनात्मक की बात करते हैं तो ये आपका एट दी एंड होता है कि भाई आप अब पूरे साल जो बच्चे ने सीखा उसका क्या रहा। तो यहाँ पे थर्टी थर्टी परसेंट का क्राइटेरिया होता है। आपने दो बार फॉर्मेटिव लिया, उसके बाद सीधा क्या लोगे आप, समेटिव लोगे। तो यहाँ पे बच्चे का क्या किया जाता है, जजमेंट किया जाता है। यहाँ पे बच्चों की वैल्यू बता दी जाती है। इसको हम इवैल्यूएशन भी कंसीडर कर सकते हैं, ये हमारा इवैल्यूएशन भी होता है, ठीक है। संकलनात्मक ही वही है कि जो आपका इवैल्यूएशन है, और ये हमारा क्या होता है, असेसमेंट होता है। तो जब हम असेसमेंट इवैल्यूएशन की बात करते हैं तो वो यही चीज़ें हैं। ये आपका असेसमेंट वाला पार्ट हो गया, ये आपका इवैल्यूएशन का पार्ट हो गया, ठीक है, मूल्यांकन का पार्ट हो गया। वैसे तो दोनों ही मूल्यांकन होते हैं, लेकिन अगर स्पेसिफिक देखा जाए तो ये आपका मूल्यांकन है जो एट दी एंड आप कर रहे हो, जो सेशन के एंड में आप जज कर रहे हो क्वालिटी को, कितना सीखा, प्रोडक्ट क्या रहा, जजमेंट करने के लिए, रिजल्ट घोषित करने के लिए हम यहाँ पे संकलनात्मक मूल्यांकन करते हैं। तो ये था हमारा cce का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट। आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी, और अगर आपको डिटेल से और ज़्यादा इसके बारे में और पढ़ना है या आप जानना है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। अगर आपको टूल्स एंड टेक्निक्स पे वीडियो देखनी है यहाँ पर uh, मूल्यांकन की मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है, तो आप प्लीज़ वो वाली वीडियो भी ज़रूर कंसिडर कीजिएगा। एंड सेशन uh, कैसा लगा ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल होता है, तो uh, ज़रूर फीडबैक दिया करें। कोई भी सजेशन हो तो देना, और पहली बार चैनल पर हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you.